नमस्कार दोस्तों मैं काजल शर्मा आप देख रहे हैं आज का हमारा कारेकरम अनुभव सच का दोस्तों चलिए अनुभव सच के साथ और जानिये अपनी सफलता का रहसे तो क्या आप भी काल सर्प को मानते हैं जी हाँ तो आप यहीं परफस गई क्योंकि पहले की जोतिश में काल सर्प बहुत ही कम होता था जो कि आज अधिकतर कुंड़ियों में काल सर्प पाए जाता है तो मैं जानना चाहूंगी कि आप इसको साइंटिफिक कैसे प्रूफ करोगी पहुत ही सरण है काजल जी नोर्थीस्ट जि लोकों के घरों में नोर्थीस्ट में टॉइलेट खास करके नहीं बनते थे हमारे बजूर कितने समझदार थे के पूरवदिशा टॉइलेट नहीं छोड़ेंगे इवन बहुत से घर तो जंगल जाते थे काजल जी टॉइलेट को जंगल शब से पुगारा जाता था तो मेरे बजुर्ग और नौजवान साथियों आज मोस्ली गरों में ये नक्षा नौर्थ इस्ट इशान कौन जी हाँ इशान कौन में जिस गर में टोईलेट बन गया गंदगी का स्थान मिल गया उस गर में समझो काल सर्प ने एंट्री कर दी मैडम आपने बहुत असानी से बोल दिया काल सर्प पहले नहीं पाय जाता था इतना तो आपको पहले पता होना चाहिए कि आज से 50 साल पहले लोग 90 साल 100 साल 110 साल क्या यू में तंदुष्ट पाय जाते थे जो कि आज पैदा होते बच्चे का 20-25 साल में कुमन डेथ होने का ए सब दोश काल सर्प के अंदर काउंट होते हैं क्यूंके काल सर्प भगवान शंकर का होता है और नोर्थ इस जिसे इशान कोन कहते हैं वो भी महेश का होता है महेश अर्थात शंकर शंकर अर्थात मृत्यू का दाता शम्शान घाट के केट पर जाएंगे भगवान शंकर वि राजमान इवन हर जाती धरम में अम्तिम धाम शिवपूर में पावे यह हमारा जाना माना अनुभव है दोस्तों यहां तक कि शिवचालीसा में भी लिखा हुआ है पुत्र होनकर इच्छा कोई निश्चे शिवपूर साथ से होई तो पुत्र का काम या स्वस्त या उसकी अल पाईू रहना ये काल सर्प के दोश में ही काउंट रहता है काजल मैडम काल सर्प पुत्र के ही काम को हाईलाइट करता है और घर का नोर्थ इस्ट भी पुत्र के ही काम को पुत्र के ही स्वास्त को हाईलाइट करता है यहां तक कि यदि नशापत्ती या क्रिमिनल केस पाई में तो वाके में काल सर्फ होता है बगवान शंकर का दोश तो आज हमारे स्कारिक्रम में आप सब ने जाना कि काल सर्फ कैसे हमारे कुणली में आता है और कैसे वो समस्याई पैदा करता है तो बिना किसी आडंबर के अपनी समस्याओं से छुटकारा पाएं और साथ ही अपने जीवन में खुशाली और तरकी लाएं इसी के साथ साथ साइंटिफिक तरीकों को अपनाएं और अपने जीवन को सफल बनाएं तो आज के हमारे इस कारेकरम अनुबवसच में आपने जाना कि कैसे हम साइंटिफिक तरीकों से अपने जीवन को खुशाल बना सकते हैं